तो यह कहानी है जानकी नगरगाओं के तीन डाको की जो की डाको बनकर लोगों को डराना और धमकाना चाहते थे लेकिन सायद ने यह नहीं पता था कि डाको बनना भी कोई आसान बात नहीं होती तो आएए अब आगे देखते हैं क्यों के साथ क्या हुआ किसी को पता नहीं चलना चाहिए कि हम डाकू बनने से पहले क्या थे लेकिन क्यों अबे सूतरी के अगर किसी को पता चल गया हम डाकू बनने से पहले नालिया साब करते थे तो हमारी काईज़त रह जाएगी सरदेर क्या रह जाएगी मैं अभी तुझे बताता हूं क्या रह जाएगी। लालालाला Award लालाला क्यों रे तुही नाली साब करने वाला सस्ता डाकू बोला है। किसने मुझे से गद्दारी की। अरे सर्दर, फौन कट जाएगा। ओ हाँ तुम्हें यह गड़ को लूपके। काम हो जाएगा लेकिन एक ब्लेट ठीर अधे हमारे लिए बी अरे नहीं नहीं तीन प्लेट बड़ियानी ये दोलाक रुपए देने होंगे ठीक है काम हो जाएगा है जलो सरदा लूटने चलते हैं कहा seb और लगं जिसमünde करनी है री क कि तो नोगिसंद सब्ają है struggling कि कीमती चीजें हैं वो मेरे हवाले कर दो सरदार ऐसे नहीं मानेंगे हाँ तुम सही के इसमें की गोली कहां गई सरदार आपने ट्वलेट करते से में गोली भी जाते हैं खड़े की हूँ जल्दी यहां से भागो लगता है सले फसा गए और ही महिया वहुसरी के दुबारा चोरी करने मता जी यह अपने सदर है नहीं तुमें क्या पता अपने सदर बहुत सब्सक्राइब लोगों कुट्टे की जड़ागा सरदार क्या हुआ अरे हुआ का उन तीनों बहुत लड़ी वाले को मैंने कुट्टों की तरह मारा आपकी शकल देखके लग रहा है सोचो जब मुझे इतनी लगी है तो उन्हें कितनी लगी होगी सरदार हमें पैसे दो हमक को भूख लगी है नहीं पैसे कहीं गिर गए अगर पैसे नहीं तो आधर का डेटेम कार्ट देतो अबे भोसड़ी के काड़ चाहिए तुझे लाबेल हाँ छोड़ दो सरदार माफ कर दो हाँ चलो चलकर किसी को लूटते हैं वह आदमी देख रहे हैं अरदार अपनी गेंग का तो नहीं दिख रहा है अबे गद्धो तहां है गद्धो तालो तुमसे कह रहा हूं उसके हाथ में जो फॉन है उसे चीनना है बोसड़ी के पॉन लेके भागेगा लगता है सलाम मर गया अब ना बनूंगा डाकू फिर से सफाई करने वाला नवकर बन जाओंगा